दस्वां स्वाल शुरू कर रहे हैं मैंने इसमें बताया भी था 10 inverse X को T मान के चलेंगे X की जगह पर 10 T परतिस्तापन हो जाएगा और D X की जगह पर 6 स्क्वेर T D T इसका उकलन 10 T का उकलन 6 स्क्वेर T D T इस X की जगह पर 10 T रख देंगे 10 inverse X की जगह पर T D X की जगह पर 6 स्क्वेर T D T 1 प्लस 10 स्क्वेर T की पावर 3 बटे 2 T 10 T 6 स्क्वेर T D T 1 प्लस 10 स्क्वेर 6 स्क्वेर होता है और स्क्वेर की पावर 3 बटे 2 करेंगे तो स्क्ेर T 2 की पावर 3 हो जाएगी यह कैंसल हो जाएगा और 10 बटे स्क्वेर जब भी अल करेंगे तो स्क्वेर T बचेगा D T फ्रस्ट फंक्षन, सेकिंड फंक्षन, फ्रस्ट एज इस साइन का स्माखलन, माइनस पर्थम का अउकलन, द्वित्य का स्माखलन, और जो पूरा रिजल्ट आएगा उसका फिर से एक बार स्माखलन, साइन टी का स्माखलन, माइनस कोस्टी, One आ जाएगा, माइनस कोस्टी, द्वित्य, माइनस टी कोस्टी, प्लस सांटी, क्योंकि कोस्टी का स्माखलन सांटी होता है, और प्लस का सी, value निकाल लेते हैं 10 t का मान x है इसको x बटे 1 लिख सकते हैं ये लंब बटे आधार है current निकालेंगे तो under root 1 plus x square बन जाएगा इससे sin t का मान लंब बटे current यानि हमारे पास आ जाएगा x बटे under root 1 plus x square cos t की value 1 upon under root 1 plus x square और t हमारे पास है 10 inverse x अगर ये मान इसमें प्रतिस्तापन करते हैं तो या आ जाएगा minus का x upon 10 inverse x upon under root 1 plus x square plus x upon under root 1 plus x square plus c या इसको x minus 10 inverse x बटे under root 1 plus x square d x plus c लिख सकते हैं तो इसका answer होगा e की पावर x fx plus f dash x आ जाई अगर e की पावर x के गुणा में एक तो फलन हो और प्लस उसका अवकलज विद्या मान हो e की पावर x पूरे के गुणा में हो एक फलन और उसका अवकलज तो इसस्तती में इसका जो स्माकल नोता है वो e की पावर x fx plus c डारेक्ट लिख दिया जाता है यह कैसे बना वो हमां बता रहा हूं पहले e की पावर x को fx से गुणा प्लस e की पावर x को f-x से गुणा करेंगे इसमें इसको पर्थम फंक्शन और इसको दिद्या फलन मान के चलेंगे पर्थम फलन as it is दूसरे फलन का स्माकलन माइनस पर्थम का आवकलन f-x होगा e की पावर x का स्माकलन E की पावर X होगा और ये प्लस का E की पावर X F देस X DX as it is इनी इस बाग को ऐसे कैसे रखा है इसमें गुणा का नियम लगा दिया खंट से स्माकलन उप्योग कर लिया ये माइनस का और ये प्लस का दोनों स्माकलन समान है इसलिए कट जाएंगे बाकी E की पावर X का स्माकलन E की पावर X होता है F X प्लस C उत्तरा गया इसका इस नियम का उप्योग हम उन स्वालों में करेंगे जहां पे एक फलन दे दिया जाए और एक फलन का आउकलन दे दिया जाए और E की पावर X गुणा में हो जैसे आपके पास आजाए E की पावर X साइन एक्स प्लस कॉस X हमें पता है साइन एक्स का आउकलन क्या होता है कॉस X होता है यह कर फलन है तो यह इसका आउकलन है E की पावर X गुणा में है तो इसका उत्तर सिधा लिखा जाएगा E की पावर X sin x plus c या यह आजाए e की पावर x 1 बटी x minus 1 बटी x square dx e की पावर x के गुणा में यह दोनों बाग आ रहे हैं हमें पता है इसका आउकलज जो है 1 बटी x का आउकलन करने पर 1 बटी x का आउकलन क्या होता है d by dx करें तो x की गाद minus 1 के विदी से होगा और x की गाद minus 1 का आउकलन क्या होता है minus 1 x की गाद minus 2 या minus 1 बटी x square होता है इसका मतलब इसका आउकलन यह पार्ट बन रहे अगर इसका आउकलन यह डिफ्रेंशेशन यह पार्ट बनता है तो e की पावर x इसका स्माकलन होगा वो e की पावर x इंटू 1 बटे x प्लस c हो जाएगा सिधा हम यह पैचानेंगे e की पावर x के गुणा में कि कौन सा फलन है और कौन सा उसका उसका अउकलज है बाद में e की पावर x गुणा फलन प्लस c लिखते हुए उसका स्माकलन कर दिया अगते हैं इस पर अदाइद 9.6 का 11 स्वाल है वो हमेशा फलन दिया जाए पहला बाग और दूसरा फलन बाग है जो उसका उकलज दिया जाए उल्टा भी दे सकता हो उल्टा दे सकता है तो हमें यह पता होना चाहिए कि कौन किसका अउकलज बनता है अगर नहीं समझ में आ रहा हो तो अउकलन करके देख सकते हो जैसे कोट x का अउकलन माइनस कोट x स्केर x होता है वो नहीं है इसमें इसका मतलब kotex का तो आउकलन नहीं बन रहा है log of sin x का आउकलन करके देखो d by dx of log of sin x log sin x का log का आउकलन एक बटे sin x sin x का आउकलन cos x तो बचा गया cortex यहनी इसका आउकलन जो है वो cortex बन रहा है अगर इसका आउकलन cortex है तो हमारे पास इसका जो हल आएगा वो कि गात x log of sinex plus c बनेगा 12 स्वाल कुछ अलग है इसमें 12 स्वाल में इस नियम के उपयोग नहीं है कुछ स्वाल है जिनमें इस नियम के उपयोग है or कुछ में direct है, यह दिया हुआ 2x plus sine 2x बटे the 2x plus sin 2x बटे 1 plus cos 2x स्माकल करना है तो 2x plus sin 2x को 2 sin x cos x लिख सकते हैं और 1 plus cos 2x का सुत्तर 2 cos square x लिखा जा सकता है 2 common लेके काड़ देंगे cos square x को अलग लग कर देंगे x के साथ cos square x आएगा तो और इस sin x cos x के साथ अगर cos square x का बाग देंगे 1 cos x कट जाएगा सीधा क्या बचेगा पर्थम फलन द्वित्य फलन पर्थम ऐसे कैसे स्माकलन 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 करेंगे एक 6 square x का स्माकलन करेंगे 10x dx प्लस 10x dx बन जाएगा ये प्लस का और ये माइनस का कटगे उत्तर आगया x 10x प्लस c एकी पावर x गुणा में है 1-sin x बटे 1-cos x dx इसको हल करेंगे एकी पावर x 1-sin x को लिख सकते हैं 2sin x बटे 2 cos x बटे 2 जो अभी अभी sin 2x का सुत्तर लगाया था वो ही sin x के अंदर भी सुत्तर लगया कौन आदे हो गए अपोन 1-cos x का सुत्तर 2sin square x बटे 2 अलग अलग करो एक बटे 2 cos x square x बटे 2 बन जाएगा इसमें 2 से 2 cancel, 1 sin से sin cancel, cos बटे sin यानि cot x बटे 2 बचेगा माइनस कॉमन ले लें तो ये बन जाएगा cot x बटे 2 माइनस 1 बटे 2 cos x square x बटे 2 हमें पता है कि cot x बटे 2 का जब आउगलन करेंगे तो cot का आउगलन माइनस cos x square और x बटे 2 का आउगलन करेंगे दो 1 बटे 2 आएगा सरंकला नियम के उनसार तो इसका आउगलन ये बाग बन रहा है अगर इसका आउगलन ये बाग है और e की पावर एक्स गुना में है तो इसका जो स्माकल नोगा वो e की पावर एक्स cot x बटे 2 प्लस c बन जाएगा चोदमा स्वाल थोड़ा सा अमारे पास अलग है इसमें क्योंकि डारेक्ट आउगलन का वहाग नहीं बन रहा है इसमें e की पावर एक्स लोग एक्स प्लस एक बटे एक्स स्केर dx अगर मैं लोग एक्स का अउगलन करूँ एक बटे एक्स स्केर नहीं आएगा एक बटे एक्स स्केर का अउगलन करूँगा तो लोग एक्स नहीं आएगा इसको अलग अलग करके सुत्तर लगाने पढ़ेंगे हमें E की पावर X लोग X को अलग करेंगे प्लस E की पावर X एक बटे X स्केर को अलग रखेंगे सिर्फ इसमें नियम लगाएंगे पर्थम फलन और द्वित्य फलन आईलेट के उनसार लोग को हमें पर्थम मानना पड़ेगा और E की पावर X को सेकिन लोग X ऐसे कैसे स्माकलन E की पावर X का पर्थम का आवकलन यानि लोग X का आवकलन किया जाएगा दूसरे का स्माकलन किया जाएगा और फिर से एक बार स्माकलन इसको ऐसे कैसे रखो कोई प्रिवर्टतर नहीं हल करेंगे e की पावर x लोग x आ जाएगा एक बटे लोग x का अउकलन करना था इसमें तो लोग x का अउकलन हो जाएगा एक बटे x dx इन दोनों में से अगर हम माइनस का स्माकलन कॉमल लें तो ये बन जाता है e की पावर x कॉमल लेने पर एक बटे x माइनस एक बटे x स्केर dx इन दोनों में से एक तो स्माकलन का चीन है कॉमल ले लिया हमने e की पावर x कॉमल ले लिया यहाँ एक बटे x बचा और माइनस कॉमल लिया हुए इसलिए माइनस का 1 बटे x square dx इसका आउकलन यह बाग है एक बटे x का अभी अभी हमने किया था माइनस एक बटे x square आया था अगर इस फलन का आउकलन यह बाग बन रहा है तो इसका जो समाखलन करेंगे तो e की पाउर x log x minus e की पाउर x बटे x प्लस एंसर है इसका अभी एकी पावर एक्स लोग ओफ सेक एक्स प्लस टैन एक्स प्लस सेक एक्स डी एक्स हमें बता है कि सेक एक्स का जो स्माकलन है वो क्या होता है लोग ओफ सेक एक्स प्लस टैन एक्स होता है सेक एक्स का स्माकलन क्या होता है लोग ओफ सेक एक्स प्लस टैन एक्स तो लोग ओफ सेक एक्स प्लस टैन एक्स का आउकलन क्या होगा अगर यह समझ में आ जाए तो बहुत अच्छी बात है आप इस तरीके से डारेक्ट कर सकते हैं इसमें कि यह हमारे पास इसका स्माकलन यह पार्ट है तो इसका मतलब इसका आउकलन यह होगा इसका आउकलन बन रहा है यह फलन बन गया और यह आउकलन बन गया उसका और या फिर इसका आउकलन करके देख लो डी बाई डी एक्स ओफ लोग ओफ सेक ए लोग का एक बटे सेक आ जाएगा फिर सेक का करेंगे तो सेक एक्स टैनेक्स होता है और टैनेक्स का आउक्लन सेक्स के रेक्स होता है सेक्स कोमन 10x प्लस सेक एक्स बचेगा अपोन में सेक्स प्लस टैनेक्स बचेगा यह कट जाएगा बचा सेक्स इसका मतलब इस लोग ओफ सेक्स प्लस टैनेक्स का आउक्लन सेक्स बन रहा है यह मांसार इसका जो एंसर है वही की पावर एक्स लोग ओफ सेक्स प्लस टैनेक्स प्लस सी हो हो जाएगा सोलमा स्वाल देखो इसमें हमें दिया हुए है एकी पावर एक्स साइनेक्स प्लस कोस एक्स इन्टू सेक्स स्क्वेर एक्स सेक्स को लिख सकते हैं साइनेक्स प्लस कोस एक्स बटे कोस स्क्वेर एक्स लिखा जा सकता है अलग अलग करेंगी तो यह बन जाएगा टैनेक्स सैक्स क्योंकि साइनेक्स 10 वजाएगा एक कोस और बचेगा जो सेक बना देगा मुले के जायेंगे तो सेक एक्स बन जाएगा मैं नहीं पता है सेक एक्स का हो गलन क्या होता है सैकOGम-10 इकस होता है यह है जो स्माकलन क्या यह होर्थ यह एक ata घुए लेंसर ॅक दो